हेलो फ्रेंड, नमस्ते, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? तो आज का vlog मैं इवनिंग में स्टार्ट कर रही हूँ। तो लगभग यहाँ पे सात बज ही चुके हैं। तो नाइट में मैं डिनर बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मिक्स दाल तड़का बनाऊँगी। तो मिक्स में चना दाल है, राजमा है और उड़द दाल है, ये सब मिक्स है। तो यही आज सबसे मैं शेयर करूँगी तड़का दाल कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं चार घंटा पहले ही भून कर रख दी थी। तो यहाँ पे देखिए मैं कुकर में बैठा दी हूँ और थोड़ा सा तेल और नमक डालकर इसको ढक देते हैं। और ऐसे क्या है कि ऑयल डालने से जब उबाल आता है तो कुकर में गंदा नहीं होता है, फैलता नहीं है। और देखिए, और यहाँ पे लिए हैं दो कटा प्याज, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, दो हरी मिर्च, तड़का में मिर्चा, जीरा, दालचीनी, लौंग और मसाला में हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और ये तड़का मसाला। तो ये है मसाला में पूरा मटेरियल, आप सब देख लीजिए अच्छा से। अम्मी को पकड़ रही थी, हम दिखा रहे थे तो। और यहाँ पे देखिए मैंने तड़का पैन में थोड़ा सा कसूरी मेथी को हल्का गरम कर कर लिए हैं और इसको क्रश करके डालेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं कढ़ाई गरम हो चुका है और दाल भी उबाल के रख लिए हैं, तो उसको मैं दिखाऊंगी बाद में। तो यहाँ पे देखिए मैं तड़का लगा दी हूँ। बहुत सिंपल तरीके से बन जाता है फ्रेंड, एकदम इजी है और रोटी के साथ ही अच्छा लगता है ये तड़का और खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है, मैं क्या बोलूँ। आप सब तो दो रोटी ज़्यादा ही खाएंगे ऐसा तड़का बनाएंगे तो। तो रेस्टोरेंट और होटल से अच्छा है आप घर पे बना लें। तो कितनी बार मेरे हस्बैंड जी बोलते थे रेस्टोरेंट में खाएं, ये खाएं, तो हम रुकिए, रेस्टोरेंट से भी अच्छा मैं घर पे आपको बनाकर खिलाऊंगी, आप देखते रहिए। तो मैं ये मैं तड़का बहुत लगभग दो तीन महीने बाद बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं तड़का जो लहसुन अदरक पेस्ट ये सब डाली थी तो लाल हो गया था। अब मैं प्याज डाल देती हूँ। तो प्याज को भी डालकर भून लेंगे साथ में और मिर्चा को भी। तो यहाँ पे पूरा धीरे धीरे करके डाल रही क्योंकि एक हाथ में मोबाइल एक हाथ में मिसका, थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है फ्रेंड। और उसको छोड़ते नहीं है क्योंकि वो गिर उड़ जाए, चोट लग जाए, इसलिए मैं उसको लेकर ही खाना वाना बनाती हूँ। और अगर छोड़ देती हूँ तो सीधे बाहर गेट के बाहर चली जाती है, तो डर लगता है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे ही मेरा प्याज भुन रहा है और यहाँ पे देखिए लाल हो गया है। तो इसमें मैं नमक पहले एक चम्मच डाली थी और अपने स्वाद के अनुसार एक चम्मच और नमक ऐड कर देती हूँ। और लगभग प्याज भून चुका है तो इसमें देखिए तेल भी छोड़ दिया है अच्छा से, कलर भी अच्छा हो गया है एकदम। अब इसमें क्या करेंगे, टमाटो ऐड कर देंगे। तो टमाटो भी इसमें ऐड कर देते हैं और ऐड करने के बाद लगभग भूनेंगे इसको भी दो तीन मिनट तक से।
तो देखिए इसका भी थोड़ा सा भून पक जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कितना अच्छा उबाल हो गया है, पानी थोड़ा सा मेरा कम हो गया है तो मतलब जला नहीं है मतलब परफेक्ट अच्छा तरह से उबाल आ गया है। पानी थोड़ा हिसाब से डाले थे, इतना हिसाब से डाले थे कि मतलब ठीक ही है, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि मुझे ग्रेवी वगैरह कुछ नहीं बनाना है, सूखा एकदम तड़का बनाना है। और मसाला को देखिए मैं डाल देती हूँ, इसमें पानी ऐड नहीं की, बस ऐसे ही डालकर, क्योंकि टमाटो में थोड़ा सा था तो पानी का ज़रूरत नहीं था इसलिए मैं। तो यहाँ पे देखिए बिना पानी डाले ही कितना अच्छा पक गया है मसाला भी और कलर भी छोड़ दिया है। तो उसके बाद मैं तड़का मसाला ऐड कर देती हूँ। तो इसके तड़का मसाला से ऐड करने से क्या होता है कि फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और लगता है खाने में कि हाँ थोड़ा टेस्ट है। ऐसे अगर तड़का मसाला ना भी रहे तो भी सिंपल तरीके से आप गरम मसाला ओनली डालकर बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा मसाला भी भून गया है। तो अब इसमें मैं तड़का को डाल देती हूँ। और देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीका से बन गया है, इसमें कोई पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही सूखा और रोटी के साथ खाइए आप, या पूड़ी के साथ या पराठा के साथ। तो बस ऐसे ही बन गया। और कुकर में थोड़ा सा लगा था तो मैं हल्का सा धुल के बस डाल दी थी। तो देखिए कितना सिंपल तरीके से मेरा तड़का बन के रेडी हो गया फ्रेंड्स। तो आप सब ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मेरा तड़का रेसिपी। और यहाँ पे जो मैं कसूरी मेथी था तो उसको क्रश करके डाल देती हूँ, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो आप सब ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कमेंट में मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा, रेसिपी ब्लॉग, तड़का रेसिपी ब्लॉग। तो मिलती हूँ फ्रेंड्स फिर अगले ब्लॉग में। तो आप सब प्यार देते रहिए इसी तरह और मेरे ब्लॉग को देखिए, ज़्यादा नहीं तो कम से कम दो या तीन मिनट भी देख लीजिएगा तो मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो न्यू फ्रेंड हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much, take care, मिलती हूँ अगले ब्लॉग में, बाय बाय।